दोस्तों मेरे Google AdSense का पिन आ चुका है और इस Google AdSense को आने के बाद में एक YouTuber को कितनी खुसी होती है वो तो साथियो वो ही जान सकता है जिसका ये पिन आ चुका है और जिसका नहीं आया है साथियो वो भी इसका काफी इंतिजार कर रहे होंगे साथियो तो आज देख सकते हो मे ये भी बहुत ही ज्यादा आज जो है खुसी हो रही है तो साथियो आज की वीडियो में मैं आपको यही समझाओंगा कि गूगल AdSense का जो पिन आता है उसकी processing कैसे करते हैं address verify कैसे करते हैं इसको आने के बाद में इस YouTube पर क्या-क्या setting की जाती है वो मैं आज की वीडियो में आपको समझाने वाला हूं मेरे पास आये था तो इसको Unboxing का में आपको वीडियो बनाता लेकिन साथ यह unboxing का वीडियो बनाने पहले ही कानूने इसको क्या कर दिया दो पाटों में फाड दिया और साथियो आप देख सकते हो यह भी फट चुका है लेकिन इसकी Unboxing यहां से कर थी यहां से यह नहीं हुई कानू ने इसको फाड़ दिया है तो साथ यहां पर इसमें यह पर साथ यह प्रोसेश भी बताए गए है इंट्रक्शन दिये गए है कि किस तरीके से इसको वेरिफाई किया जाता है ँसमें दिया हुआ सएन इंटु यहॉर सट पर Germany करना है यह पर यह आप पर किन हमारे आते हैं सातियों तो अब सीकते हैं हम डेक्टॉप में किस तरीके से इसकी आगए प्रोसेस होती है सबसे पहले आपको क्रोम प्रावदर को ओपन करने के बाद में आपको सर्थ बार में आदाना है और आपको यहां पर लिखना है सात्यों जो गूगल एडसेंस है गूगल एडसेंस लिखने के बाद सात्यों आपको सर्थ कर देना है झालो में स्क्रेम और आपको देटिक जाएगा गूगल एड्सेंस को ओपन होने देना है साथ यह थोड़ा सा समय लेगा आपको क्या करना है उसको ओपन होने देना है यहां पर ओपन हो चुका है साथ यह इसके बाद में आपको क्या करना है पेमेंट्स जो आपको दिख रहा होगा यहां पर आपको क्लिक कर देना है अब आ साथ यो आपको क्या कर देना है यहां पर अउनकेक्निक भिरिक्सिंट हो चुपा था तो अब साथ योगा आ चुक के है तो यहां पर Di नीचे जो आपको दिख रहा होगा जूं है थ्री अटेंप्स रेमेनिंग आप यहां पर साथ यो तीन बार ही जो है इसको डाल सकते हो अगर आप तीन बार में सही नहीं डालते हो तो साथ यह हो सकता है आपका Google एंटर्स डिसेबल हो जाए तो साथ यह आपको गलती नहीं करन देता हूं साथियो मैंने मेरे पिन यहां पर एंटर कर लिये है उसके बाद में अब यहां पर सब्मिट पर क्लिक करना है तो सब्मिट पर मैं यहां पर क्लिक कर देता हूं तो सब्मिट करते हैं साथियो आप देखते हैं यह क्या दिखाता है साथियो तो यहां पर आप दे प्रेस बेरिफिकेशन तोरंट के तोरंट कंप्लिक हो जाएगा इसमें सात्यों जादा समय नहीं लगता है इसके बाद में सात्यों प्रोसेज होती है बेंक अकाउंट को लिंक करने की तो उसके लिए सात्यों आपको क्या करना है सबसे पहले पेज को आपको रिप्रेस कर दे आपको अपना पर जोड़ना है जिस बेंक अकाउंट में आपको अपना पेमिंट चाहिए लिए साथ्या आपको क्या करना है यहां पर दिख रहा लिंग करने की डिटेल आपको यहाँ पर डालनी है आप साथियों यहाँ पर लिखा हुआ है बेनेफेसरी आईडी जो की ऑप्सिनल है आप डाल भी सकते हो नहीं भी डाल सकते तो ऐसे चीज़ को आप छोड़ दो यहाँ पर लिखा हुआ साथियों नेम ओन बेंक अकाउंट बेंक अकाउंट के अंदर आपका क्या नाम है जो आपकी पास्पुक्त में नाम है वो यहाँ पर आपको लिखना है ठीकर साथियों नेम बेंक का नेम आपको डालना है आपका बेंक का नेम कॉन सा है SBI है, Punjab National Bank है, HDFC है या जो भी आपका bank हो वो उसका नाम यहां पर आपको यहां पर इंटर करना है इसके बाद में साथ यो आता है IFSC Code यहां पर आपको अपने IFSC Code इंटर कर लेने है उसके बाद हाँ पर जो है VICS साथ यहां पर आपको क्या करना है आपकी जो नजदेगित साखा है उसमें जाकर आप पता कर सकते हो या फिर साथ यो कुछ भी गल्ती नहीं करनी है यहाँ पर इससे नीचे है साथियो अकाउंट नंबर अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर अपने फिलप करने है अकाउंट नंबर आपको सई डालने है साथियो इसमें कुछ भी गलती नहीं करनी है नीचे फिर से आजाता है री टाइप अकाउंट नंबर यहां पर भी आपको दुबारा से अपने account number डाल देने हैं उसके बाद में साथ ही हो यहां पर पूरी detail फिलप करोगे आप उसके बाद में क्या करोगे आप यहां पर save पे click करोगे जैसे ही आप save पे click करोगे तो आपका bank account बीशिए में link हो जाएगा तो साथ यो आज के वीडियो में हमने जाना कि किस तरीके से Google Adsense Pin को verify किया जाता है और साथ ही उसको verify करने के बाद में bank account को किस तरीके से link किया जाता है तो साथ यो आसा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो में दी हुई जानकर या आपको समझ में आई होगी अगर साथ यो कोई भी आपको दिकत आ रही है एड करने में या कुछ भी समझ से आ रही है तो आप हमें comment कर सकते हो साथ यो मिलते हैं लेक्ट वीडियो में इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने के दोस्तों के पास सेल भी कीजिएगा